Everyone, welcome back to my channel Achiever BSEB। तो आज मैं दोस्तों आप लोग के लिए क्लास ट्वेल्थ जो कि Moving charge and Magnetism का most very very important objective लेकर आया हूं, जो कि दोस्त हम 26 नंबर क्वेश्चन से शुरू कर रहे हैं। कहां से शुरू कर रहे हैं भैया? 26 नंबर क्वेश्चन से। ये 25 क्वेश्चन का एक सेट वीडियो जो कि सेपरेट वीडियो एक चला गया, अगर उस वीडियो का आप लोग नहीं देखे हैं तो फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से भी देख सकते हैं, या फिर आप लोग आप लोग इसका Achiever BSEB के ये प्लेलिस्ट में जाएँ और इसका Moving charge and Magnetism का फर्स्ट वीडियो वहाँ से देख लें, तभी दोस्त आप लोग को 26 नंबर से समझ में आएगा। ऐसे तो समझ आ भी सकता है, लेकिन एक बार वो भी वीडियो देख लें तो 26 नंबर यहाँ से क्वेश्चन मैं हर एक चैप्टर का 50-50 ऑब्जेक्टिव लेकर आता हूँ। इसको मैं दो, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया हूँ। पार्ट वन में 25 क्वेश्चन का सेट रखा था और पार्ट टू में फिर से 25 क्वेश्चन का सेट रखा हूँ। तो ठीक है दोस्तों, बिना समय की बर्बादी करते हुए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। देखिए दोस्त, फर्स्ट नंबर क्वेश्चन जो बोल रहा है, ये बोल रहा है if an electron moving with velocity v ये produces a magnetic field B, then अगर कोई, अगर कोई इलेक्ट्रॉन है जो कि भी वेलोसिटी से मूव कर रहा है और उसमें प्रोड्यूस हो रहा है मूविंग इलेक्ट्रिक फील्ड, यानी यानी मैग्नेटिक फील्ड उसमें प्रोड्यूस हो रहा है, तो दोस्त कोई भी अगर इलेक्ट्रॉन अगर मूव करता है तो वो एक करंट बन जाता है। जब करंट बनता है तो उसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड अपने आप बन जाता है। तब यही पूछ रहा है कि क्या होगा इसके साथ, तो इसमें चार ऑप्शन दिया गया है। तो इसके साथ जो होगा दोस्त, सही ऑप्शन जो है इसका ये होगा the direction of field B will be perpendicular, will be perpendicular to the direction of velocity V, यानी मैग्नेटिक फील्ड और वेलोसिटी एक दूसरे के परपेंडिकुलर होगा। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे। क्वेश्चन नंबर 27 क्या बोल रहा है भैया? क्वेश्चन नंबर 27 यही बोल रहा है दोस्त कि the nature of parallel and anti parallel current are, यानी पैरेलल और एंटी पैरेलल के बीच में मतलब करंट किस नेचर का होगा। तो आप लोग जानते होंगे दोस्त, जो पैरेलल करंट होता है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, यानी अट्रैक्शन करता है, वो दोनों के बीच में जो फोर्स होता है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है। और जो एंटी पैरेलल करंट होता है तो वो दोनों एक, एक दूसरे को क्या करता है, करंट वो एक दूसरे को रिपेल करता है। इस तरह से आप लोग का बी ऑप्शन सही है। कौन सा ऑप्शन सही है भैया? बी ऑप्शन आप लोग का सही है। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पे। क्वेश्चन नंबर 28 क्या बोल रहा है? The magnetic moment of a current I carrying circular coil of radius R and number of turns and varies, यानी नंबर ऑफ टर्न्स किस पे वैरीज करेगा। तो आप लोग जानते होंगे दोस्त, वो जो होता है आर स्क्वायर पे वैरीज करता है, यानी आर स्क्वायर पे डिपेंड करता है। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पे। क्वेश्चन नंबर 29 क्या बोल रहा है कि a short bar magnet has a magnetic moment of 0.65 joule, joule tesla पर, यानी joule per tesla. Then the magnitude and direction of the magnetic field produced by the magnet at a distance 8 centimeter from the center of magnet on the axis. तो इसका आप लोग का सही ऑप्शन जो हो जाएगा दोस्त, वो आप लोग का 2.5 10 to the power 4 along S N direction, यानी साउथ नॉर्थ के डायरेक्शन, साउथ नॉर्थ के डायरेक्शन में इतना आंसर आप लोग का आएगा। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 30 पे। क्वेश्चन नंबर 30 क्या बोल रहा है कि एक current carrying loop is placed in a uniform magnetic field, the torque acting on it does not depend on, यानी यानी एक करंट कैरिंग लूप है जो कि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक यानी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा गया है, तो उस पर जो टॉर्क लगेगा वो किस पे डिपेंड नहीं करेगा। तो आप लोग जानते होंगे दोस्त कि इस पे जो एरिया ऑफ लूप पे भी डिपेंड नहीं करता है, वैल्यू ऑफ करंट पे भी डिपेंड नहीं करता है, मैग्नेटिक फील्ड पे भी डिपेंड नहीं करता है, मतलब कि ये तीनों पे डिपेंड करता है, समझ रहे हैं कि नहीं, ये तीनों पे डिपेंड करता है। लेकिन इसमें से जो सही ऑप्शन है वो आप लोग का नॉन ऑफ डीज हो जाएगा, यानी चौथा ऑप्शन आप लोग का सही है, डी ऑप्शन यहाँ से सही है। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 31 पे। क्वेश्चन नंबर 31 क्या बोल रहा है कि a moving coil galvanometer can be converted into an ammeter by, यानी एक मूविंग कॉइल है जो कि गैल, जो कि गैल, जो कि गैल्वेनोमीटर है, इसको हम लोग को कन्वर्ट कर सकते हैं एमीटर में। किसके द्वारा हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं एमीटर में, किसको, गैल्वेनोमीटर को। तो आप लोग जानते होंगे दोस्त कि introducing a shunt resistance of a small value in parallel, यानी इसके द्वारा हम लोग आसानी से इसको कन्वर्ट कर सकते हैं एमीटर में। इस तरह से आप लोग का बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 32, क्वेश्चन नंबर 32 क्या बोल रहा है, the, the conversion of, the conversion of moving coil galvanometer into a voltmeter is done by. तो आप लोग का जो सही ऑप्शन है दोस्त, इसका जो introduce, introducing a resistance of a large value in an in series, यानी आप लोग का ए ऑप्शन यहाँ से सही है। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी, क्वेश्चन नंबर 33 पे। क्वेश्चन नंबर 33 क्या बोला कि when a magnet compass needle is carried nearby to a straight wire carrying current then, यानी जब मैग्नेटिक कंपास नीडल जो कि स्ट्रेट वायर कैरिंग करंट में रखा गया है उस पर करंट है, तब उसके साथ क्या घटना घटेगा। तो आप लोग जानते होंगे दोस्त जो इसमें जब फर्स्ट जो दे दिया है वो दिया है कि the straight wire cause a noticeable deflection in the compass needle, यानी ये आप लोग का बोल रहा है, तो इसका जो हो जाएगा ये आप लोग का। और सेकंड क्वेश्चन ये बोला कि an in in the alignment of the needle is tangential is an imaginary circle with a straight wire as its center and has a plane perpendicular to the wire। तो आप लोग का जो सही ऑप्शन होगा दोस्त इसका जो हो जाएगा आप लोग का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी आप लोग का बोथ 1 एंड 2 आर करेक्ट, यानी दोनों ये करेक्ट बोल रहा है, फर्स्ट भी एक सही और सेकंड भी यहाँ से करेक्ट है। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 34 पे। क्वेश्चन नंबर 34 क्या बोल रहा है कि a strong magnetic field is applied on a on a stationary electron then the electron, तो आ, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आप लोग का रिमेन्ड स्टेशनरी हो जाएगा, यानी आप लोग का बी ऑप्शन करेक्ट है। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 35 पे। क्वेश्चन नंबर 35 क्या बोल रहा है कि in an inter inertial frame of reference the magnetic force on a moving charge particle is F, its value in another inertial frame of reference will be. तो आप लोग का जो सही ऑप्शन होगा वो change due to change in velocity of charge particle, यानी आप लोग का सी ऑप्शन यहाँ से करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36 पे। Which one of the following is correct statement about magnetic forces, यानी मैग्नेटिक फोर्सेस के बारे में इसमें से कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट बोल रहा है। तो आप लोग का जानते होंगे कि मैग्नेटिक फोर्स जो होता है वो न्यूटन थर्ड लॉ पे डिपेंड नहीं करता, यानी पालन नहीं करता। तो आप लोग का बी ऑप्शन यहाँ से करेक्ट है। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 37 पे।
क्वेश्चन नंबर 37 क्या बोल रहा है दोस्त कि a charge particle is moving on circular path with velocity v in a uniform magnetic field B. If the velocity of the charge particle is double and strength of magnetic field is half, then the radius becomes. तो इसका रेडियस पे कितना अंतर आएगा, इस तरह से दोस्त कि 4 टाइम्स आप लोग का अंतर आ जाता है, यानी 4 टाइम्स ये हो जाता है। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 38 पे। ये क्वेश्चन नंबर 38 क्या बोल रहा है कि two, two a particles have the ratio of their velocity 3 ratio 2 on entering the field. If the move in different circular path, then the ratio of the radius of their path is. तो इसका जो सही ऑप्शन होगा दोस्त वो आप लोग का 3 रे, ये रेशियो 2 आ जाएगा, यानी इस तरह से आप लोग का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 39 कि एक करंट कैरिंग कंडक्टर ये प्रोड्यूसर्स, एक कंडक्टर है जो कि उसमें करंट है तो वो क्या प्रोड्यूस करता है, तो आप लोग का जो सही ऑप्शन होगा वो सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, यानी आप लोग का बी ऑप्शन सही है। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 40 पे। क्वेश्चन नंबर 40 क्या बोल रहा है कि magnetic field lines due to a straight current are, यानी मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेट करंट के कारण उस जो लाइंस होता है, यानी स्ट्रेट लाइंस करंट के कारण मैग्नेटिक फील्ड का लाइंस क्या होता है, तो आप लोग जानते होंगे दोस्त कि उसमें से जो आप लोग का सही ऑप्शन है वो आप लोग का डी ऑप्शन करेक्ट है, यानी नन ऑफ दिस, इसमें से कोई नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर 41, द शंट इज यूज्ड विथ ए गैल्वेनोमीटर टू, यानी शंट का यूज हम गैल्वेनोमीटर में क्यों करते हैं, तो आप लोग जानते होंगे दोस्त to protect it from damage, यानी आप लोग का डी ऑप्शन यहाँ से सही है। क्वेश्चन नंबर 42, it a device is converts electrical energy to mechanical energy is called, यानी एक डिवाइस ऐसा है जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में ट्रांसफॉर्म करता है तो उसको क्या बोलते हैं, एडीसी, एडीसी मोटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्त, एडीसी, यानी आप लोग का बी ऑप्शन यहाँ से सही है। क्वेश्चन नंबर 43, which of the following does not depend upon the magnetic effect, इसमें से कौन सा ऐसा है कोई मतलब कि फॉलोइंग है जिसमें कि मैग्नेटिक इफेक्ट पे वो डिपेंड नहीं करता है, तो आप लोग जानते होंगे दोस्त जो कि थर्मोकपल होता है वो मैग्नेटिक इफेक्ट पे डिपेंड नहीं करता है, यानी आप लोग का सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 44, the magnetic field at the centre of a circular coil of a fixed number of turns varies, यानी आप लोग का जो सही ऑप्शन होगा दोस्त यहाँ से आप लोग का directly as the current and inversely proportional to its radius, radius, यानी आप लोग का ए ऑप्शन यहाँ से सही है। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 45 पे। A bar magnet of magnetic moment M is cut into two parts of equal length. The magnetic moment of either part is, यानी आप लोग का जो यहाँ से सही ऑप्शन जो होगा दोस्त वो आप लोग का M, M upon two, यानी आप लोग का बी ऑप्शन यहाँ से सही है। इस तरह से दोस्त यहाँ से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है जो कि आप लोग का बोर्ड में यहाँ से पूछेगा ही पूछेगा, तो आप लोग इसको पढ़ कर जाइए और नंबर को अपने आप को अचीव करें। यहाँ से physics, chemistry, maths, English, Hindi सारा सब्जेक्ट का पढ़ाई होता है फ्री ऑफ कॉस्ट, तो यहाँ से आप लोग पढ़ कर जाएँ और अच्छे नंबर स्कोर कर करें, वहाँ पे गेन कर रहे हैं। इस तरह से दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46 पे। A charge particle moves through a magnetic field, the effect of the field is to change the particles, यानी आप लोग का जो सही ऑप्शन होगा ये आप लोग का बी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी डायरेक्शन ऑफ मोशन आप लोग का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 47, A electron having charge E and mass m is moving a uniform electric field, its acceleration will be, यानी एक इलेक्ट्रॉन है जिस पर कि चार्ज ई है और उसका मास एम है, वो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में मूव कर रहा है, तो इट्स एक्सेलरेशन विल बी, तो इसका एक्सेलरेशन कितने के इक्वल होगा। तो आप लोग जानते होंगे दोस्त ई जो होता है इसका जो एक्सेलरेशन आता है वो अपन ई ई अपॉन एम के इक्वल आता है। क्या आता है? ई ई अपॉन एम के इक्वल आता है, यानी आप लोग का सी ऑप्शन करेक्ट है। Question number 48, A dynamo is sometimes said to generate electricity, it's actually acts a source of, यानी एक डायनेमो है जो कि कुछ समय के लिए इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करता है, तो it's actually acts a source of, तो ये किस सोर्स से नाम से जान, जाना जाता है? तो आप लोग जानते होंगे दोस्त ई एम एफ यानी इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स के नाम से ये जान, जाना जाता है, यानी आप लोग का डी ऑप्शन सही है। Question number 49, question number 49 क्या बोला दोस्त कि a shunt is low resistance connected to a connected to a galvanometer, यानी एक शंट है जो कि लो रेजिस्टेंस का उसको गैल्वेनोमीटर में कनेक्ट किया गया है, तो उसको पैरेलल कनेक्ट किया जाएगा या फिर सीरीज में या फिर एनीवेयर कहीं भी सर्किट में कहीं पे भी। तो आप लोग का जो ये होता है ये पैरेलल उसको कनेक्ट किया जाता है, तो क्या होता है लो रेजिस्टेंस है जो कि कनेक्ट किया जाता है गैल्वेनोमीटर में, गैल्वेनोमीटर को उसको पैरेलल में कनेक्ट किया जाता है गैल्वेनोमीटर को। लास्ट क्वेश्चन है दोस्त आप लोग का 15 नंबर, ये लास्ट क्वेश्चन है, यहाँ से आप लोग पढ़ के जाइए। यहाँ से which of the following has negative temperature coefficient of resistivity, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आप लोग का कार्बन ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी डी ऑप्शन आप लोग का करेक्ट है। इस तरह से दोस्त इस चैनल पे बने रहिए और यहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट सारा कुछ मटेरियल पाइए। यहाँ पे इसका Achiever BSEB नाम से सब्सक्राइब ये वेबसाइट भी है, वहाँ पे भी जाके आप लोग विजिट कर सकते हो। वहाँ पे भी सारा कुछ का मटेरियल वहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, सारा कुछ का और भी बन रहा है, वहाँ पे सारा कुछ अपलोड हो रहा है, धीरे धीरे सारा कुछ बन जाएगा दोस्तों। आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट सारा कुछ पढ़ सकते हैं इस पर, इस चैनल पे Achiever BSEB पे, खासकर बिहार बोर्ड के लिए नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ चारों चारों क्लास स्ट्रीम के लिए। लेकिन अभी ट्वेल्थ का बोर्ड का एग्जाम है इसलिए ट्वेल्थ पे ज़्यादा वीडियो जा रहा है, फिर टेंथ पे भी जा ये जा रहा है अलग चैनल पर जो कि Achiever BSEB फाउंडेशन है, इसी का चैनल है, सिर्फ उसको अलग कर दिया गया है क्लास टेंथ के लिए। तो, तो आज के लिए दोस्त इतना ही, फिर मिलते हैं आप, फिर मिलते हैं आपके साथ अगले वाले वीडियो में, जो कि अगले चैप्टर में लेकर आऊँगा जो magnetism होगा, यानी Moving charge and Magnetism। तो ये हो ही गया, फिर मैं ये अगले चैप्टर फिजिक्स का लेकर आऊँगा जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, उससे भी ऑब्जेक्टिव कराऊंगा, 50 ऑब्जेक्टिव कराऊंगा, उसका भी होगा तो दो, दो सेट में बदल दूंगा या फिर एक ही सेट में 50 ऑब्जेक्टिव को लेकर आऊँगा। तो आज के लिए दोस्त इतना ही, फिर बने रहिए इस चैनल से बने रहिए और सारा कुछ यहाँ से नंबर अचीव कीजिए। तो आज के लिए दोस्त इतना ही, फिर मिलते हैं आपके साथ अगले वाले वीडियो में।